मढगाव से होते हुए छे पाच्छे किलोमीटर की दूरी पर ये बीच है बहुत नजदिक है मढगाव से और अभी सुबह का वक्त हुआ है आड़ बजे है तो कुछ तुरिस्ट लोग अपना एंज्वाइ कर रहे हैं लुप्त उठा रहे हैं मजे उठा रहे हैं तुरिस्ट इस जो लोग ये देखिए कि मैंता है हलो गुड मॉर्णिंग कि गुड मॉर्णिंग काई वि पूरा लुप्त मजा उठा रहे हैं तुबे तुबे का वक्त है और जो लहरे हैं समुन्धर की बहुत बहुत बेहतर इंग इतना प्रेश समुन्दर है आप देखिये कितना फ् प्रेस समुंदर है और इतना क्लीन सबसे बढ़िया बहुत समुंदर है इस तरह और आज दूप भी है कि अब बादल जैसा क्लाइमेट था आज दूप है और दूप खील उठी है और ऐसी दूप खील उठी है कि अभी फिलहाल शांदार नजारा देखने को मिल रहा है और समुंदर की लहरे उफान पर है दूर दूर तक आपको उफान नजार आएगा कि यह बिल्कुल बहुत बढ़िया नजारा आज देखने को मिल रहा है कि क्लीन है बिल्कुल आप देख सकते हैं इतना क्लीन है देखें दोस्तों यह पोल्वा बीच है यहां के नजारे बहुत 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 बढ़िया है क्लाइमेट पानी भी बहुत साफ है बिल्कुल पीए जाएगा क्लीकॉल आप देख सकते हैं अपानकॉल हुआ है वे दो रहे हो दो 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 आप लहरे लहरे नजहरे नजहरे आगवाने यह है कोल्वा बीच बहुत बड़िया नजारे दूर देखे तो बहुत सारी शीप नजर आने आएगी बहुत दूर है शीप यह लहरे बहुत उस्तान पर है दोस्तों तो यह है कोल्वा बीच मडगाओ गोवा का वक्त है आड़ बच चुके है में आड़ लूर सीरक बीचार है दूर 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 क्था दो पने दी एक एका। यह यहार। यह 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 यहुट यह यहुट। कर दो कि देखिए दोस्तों गोवा का नजारा बिल्कुल क्लीन है दोस्तों समुंदर की लहरे समुंदर का पानी इतना क्लीन है बहुत क्लीन आप देख सकते हैं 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 आप देख सकते है